Hello student, welcome to my channel Ashish math classes. आज हम लोग algebra में पढ़ने जा रहे हैं ग्रुप थ्योरी, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट हमारा चैप्टर है। आ, तो सबसे पहले हम लोग पढ़ते हैं ग्रुप, डिस्कस करते हैं कि ग्रुप क्या होता है। Let G be a non empty set and O be an operation define on it. जैसे कि इससे पहले हम लोगों ने वीडियो में पढ़ा है ऑपरेशन, जो कि हम लोगों ने इंटर क्लास में भी पढ़ा था, तो वहाँ पर ऑपरेशन को हम लोग स्टार से डिनोट करते थे, लेकिन यहाँ पर ऑपरेशन को ओ से डिनोट किया गया है। Then the structure G comma O is said to be a group if the following properties are satisfied. यानी एक जो हमारा जी कॉमा ओ स्ट्रक्चर है, ये हमारा कहलाता है एल्जेब्रिक स्ट्रक्चर। तो अगर ये कुछ प्रॉपर्टीज़ हैं जिनको अगर वेरीफाई करता है तो ये ग्रुप कहलाएगा। तो सबसे पहले है क्लोजर प्रॉपर्टी। हम जानते हैं कि अगर कोई जी सेट है हमारा, ठीक, उसमें ओ ऑपरेशन है, तो अगर ए ऑपरेशन बी ये अगर बिलोंग करता है जी में, जहां ए कॉमा बी भी जी में बिलोंग करता है, तो ये हमारी क्लोजर प्रॉपर्टी होती है अगर ये वेरीफाई करता है। सेकेंड है एसोसिएटिव प्रॉपर्टी। जैसे कि हम लोग जानते हैं A operation B operation C equal A operation B operation C, यानी पहले बी और सी से ऑपरेशन कराएं, जितना आए उसका ए से ऑपरेशन कराएं, इक्वल आना चाहिए ए और बी के साथ ऑपरेशन करके, फिर सी से ऑपरेशन करके। जैसे कि हम लोगों ने पिछला जो वीडियो पढ़ा था उसमें हम लोगों ने ऑपरेशन के बारे में पढ़ा था, एसोसिएटिव प्रॉपर्टी क्या होती है और कैसे उसको वेरीफाई करते हैं। फिर है existence of identity. There exists an element denoted by E are called the identity in G. यानी जो हमारा आइडेंटिटी एलिमेंट होता है उसको हम स्मॉल ई से डिनोट करते हैं। तो ए ऑपरेशन ई इक्वल क्या मिलेगा हमको, ए मिलेगा, जहां ए जो है वो जी में बिलोंग करेगा, यानी आइडेंटिटी जो है वो एग्जिस्ट करनी चाहिए। फिर है एग्जिस्टेंस ऑफ इनवर्स, यानी जो इनवर्स है वो भी हमारा जो है वो एग्जिट करना चाहिए। तो अगर तीन चार प्रॉपर्टी जो हमारी है, closure property, associative, existence of identity and existence of inverse, अगर ये सेटिस्फाई करता है तो वो हमारा जो एल्जेब्रिक स्ट्रक्चर है जी कॉमा ओ, ये हमारा क्या कहलाएगा, एक ग्रुप। आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, नोट्स आप बना सकते हैं, ठीक। आगे हम लोग देखते हैं तो A operation A inverse equal क्या मिलेगा, ई, यानी किसी भी ए का अगर उसके इनवर्स से हम ऑपरेशन कराएंगे तो हमको आइडेंटिटी एलिमेंट मिलेगा। तो ये बात हो गई ग्रुप की। अब हम जानते हैं अबेलियन ग्रुप किसे कहते हैं। जैसे कि अभी हम लोगों ने पढ़ा जो ग्रुप है, अगर वही ग्रुप एक और प्रॉपर्टी को वेरीफाई कर जाए, यानी चार किए गए पांच प्रॉपर्टी, कौन सी, कम्युलेटिव प्रॉपर्टी, यानी A operation B equal B operation A, यानी अगर कम्युलेटिव प्रॉपर्टी सेटिस्फाई होती है और बाकी जो चार पढ़ी वो भी होती हैं तो उस ग्रुप का नाम हो जाता है अबेलियन ग्रुप। फिर है ऑर्डर ऑफ, यहाँ पे सॉरी ये गलत लिख गया है तो यहाँ पे इसको हम सही कर लेते हैं। ये ऑर्डर ऑफ जो है वो हमारा है, तो यहाँ पे Order of Group, ठीक, Order of Group यहाँ पर होगा। The number of element in a finite group is called the order of group, यानी जो हमारे एलिमेंट होंगे, कोई एक फाइनाइट ग्रुप है उसमें जितने एलिमेंट होंगे वही उसका क्या कहलाएगा, ऑर्डर। तो हम इसे कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, ओ ब्रैकेट में जी, यानी ऑर्डर ऑफ जी से रिप्रेजेंट करेंगे। फिर है सेमी ग्रुप। तो सेमी ग्रुप किसे कहते हैं, अगर जो हमारा एल्जेब्रिक स्ट्रक्चर है जी कॉमा ओ, अगर ये केवल दो प्रॉपर्टी सेटिस्फाई करे, क्लोजर प्रॉपर्टी और एसोसिएटिव प्रॉपर्टी, तो वो हमारा कहलाएगा सेमी ग्रुप। और सेमी ग्रुप को हम लोग एसोसिएटिव ग्रुपॉइड भी कहते हैं। फिर है मोनोइड। अगर कोई हमारा एल्जेब्रिक स्ट्रक्चर जो कि हमारा जी कॉमा ओ है, अगर ये तीन प्रॉपर्टी सेटिस्फाई करे, क्लोजर प्रॉपर्टी, एसोसिएटिव प्रॉपर्टी और एग्जिस्टेंस ऑफ आइडेंटिटी, अगर ये हमारी प्रॉपर्टी जो है वो वेरीफाई करेगा तो यहाँ पर एग्जिस्ट ऑफ इनवर्स, यहाँ पे ऑफ आइडेंटिटी, आइडेंटिटी यहाँ पर हो जाएगा, ठीक। तो यहाँ पर एग्जिस्टेंट ऑफ आइडेंटिटी होना चाहिए, तो वो हमारा मोनोइड जो है वो कहलाएगा। तो आज हम लोगों ने पढ़ा, क्या-क्या पढ़ा एक बार फिर से देख लेते हैं। तो सबसे पहले हम लोगों ने पढ़ा ग्रुप। ग्रुप किसे कहते हैं ये आप लिख सकते हैं। अगर कोई एल्जेब्रिक स्ट्रक्चर हमारी चार property closure, associative, existence of identity, existence of inverse ये सेटिस्फाई करता है तो वो ग्रुप कहलाता है। और अगर केवल और एक और प्रॉपर्टी कम्युलेटिव प्रॉपर्टी भी वेरीफाई करता है तो अबेलियन ग्रुप कहलाता है, ठीक। उसके बाद सेमी ग्रुप, अगर दो प्रॉपर्टी क्लोजर और एसोसिएटिव सेटिस्फाई करेगा तो सेमी ग्रुप कहलाएगा। इसी तरह से मोनोइड यानी क्लोजर, एसोसिएटिव और एग्जिस्टेंस ऑफ आइडेंटिटी, अगर ये तीन प्रॉपर्टी सेटिस्फाई करेगा तो मोनोइड कहलाएगा। तो आज हम लोगों ने पढ़ा जो कि इंपॉर्टेंट चीज़ थी, हमें ये चीज़ बिल्कुल दिमाग में रखनी है, तभी हमें ग्रुप थ्योरी आगे जो है वो समझ में आएगी। बहुत सारे बच्चों के लगातार कमेंट्स आ रहे हैं कि algebra के वीडियो और डालिए, algebra के और डालिए, तो बिल्कुल वीडियो जो है वो पढ़ेंगे। जैसे आपका झुकाव होगा पढ़ाई के प्रति उसी हिसाब से वीडियो पढ़ेंगे। लेकिन पिछले कुछ दिनों से बहुत ही कम बच्चे जो हैं वो वीडियो देख रहे हैं, पूरे पूरे वीडियो नहीं देख रहे हैं। तो आप लोग वीडियो को पूरा देखिए ताकि आपको फुल कॉन्सेप्ट ज़रूर समझ में आए। थोड़ा देखेंगे कुछ नहीं समझ में आएगा, इसलिए पूरा वीडियो जो है अच्छी तरह से देखिए ताकि आपको पूरा कॉन्सेप्ट समझ में आए। और अगर शुरुआत जो लोग पहली बार ग्रुप पे जुड़े हैं, यानी पहली बार चैनल से जुड़े हैं, वो प्लेलिस्ट में जाएं और B.sc first year, first year के paper first, algebra, trigonometry paper second, सबकी पेपर थर्ड, सबकी प्लेलिस्ट बनी है। जितने भी वीडियो अब तक डाल चुके हैं उनको सभी लोग देखें और कमेंट करके ज़रूर बताते रहें कि आपको कैसा लग रहा है लेक्चर, अच्छी तरह से समझ में आ रहा है, आपको इससे कुछ फ़ायदा मिल रहा है। Thank you.